हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें एस टीवी हर्याना निजूज कोरोना वैश्विक महामारी के खिलाब भारत की लड़ाई बहुत मजबूति के साथ आगे बढ़ रही है आप सभी देशवाश्यों की तपस्या आपके त्याग की वज़े से भारत अब तक करोना से होने वाले नुक्सान को काफी हद तक टालने में सफल रहा है आप लोगों ने कस्ट सहकर भी अपने देश को बचाया है हमारे इस भारत वर्ष को बचाया है मैं जानता हूँ आपको कितनी दिक्कत आई है किसी को खाने की परिशानी किसी को आने जाने की परिशानी कोई घर परिवार से दूर है लेकिन आप देश की खातिर एक अनुशासित सिपाय की तरह अपने कर्तव्य निभा रहे हैं मैं आप सब को आदर पुर्वक नमन करता हूँ हमारे सम्रिधान में जिस वी दे पीपल अफ इंडिया वी दे पीपल अफ इंडिया की शक्ति की बात कही गई है यही तो है वो बाबा साब डॉक्टर भीमराव आमबेड कर दीगी जन्म जैन्ति पर हम भारत के लोगों की तरप से अपनी सामुहिक शक्ति का यह प्रदर्शन यह संकल्प बाबा साब को सच्ची स्थर धांजली है बाबा साब का जीवन हमें हर चुनोती को अपनी संकल्प शक्ति और परिश्थरम के बल्बूते पर पार करने की निरंतर प्रेनना देता है मैं सभी देश्वाशियों की तरप से बाबा साब को नमन करता हूँ साथियों ये देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग त्योहारों का भी समय है और वैसे भी भारत तो उठसों से भरा रहता है उठसों से हरा रहता है उठसों के बीच खिल-खिलाता रहता है बैसाखी पोहेला बैसाख पुथानडू बोहाग भी हूँ बीशु के साथ अनेक राज्यों में नए वर्ष की शुरुवात हुई है लोकडाउन के इन बंधनों के बीच मैं देश के लोग जिस तरह नियमों का पानन कर रहे हैं जितने सैयम से अपने घरों में रहकर तोहार बड़ी सादगी पुर्ण तरीके से मना रहे हैं ये सारी बाते बहुती प्रेरक हैं बहुती प्रसंसलिया है मैं नए वर्ष पर आपके परिवार जन के उत्तम स्वात की मंगल कामना करता हूँ साथियों आज पूरे विश्व मैं कोरोना वैस्विक महमारी की जो स्थिती है हम सब उसे भलीभाति परिचीत है अन्य देशों के मुकाबले भारत ने कैसे अपने यहां संक्रमन को रोकने के प्रयास किये आप इसके सहबागी भी रहे हैं और साक्षी भी जब हमारे हां कोरोन का एग भी केस नहीं था उससे पहले ही भारत ने कोरोना प्रभावित देशों से आने वाली यात्रियों की एरपोर्ट पर स्क्रेनिंग शुरू कर दी थी कोरोना के मरीज सो तक पहुँचे उससे पहले ही भारत ने विदेश से आए हर यात्रि के लिए चवदा दिन का आईसोलेशन अनिवार्य कर दिया था अनेक जगहों पर मौल हो, थियेटर हो, क्लब हो, जीम हो बंद करिये जा चुके थे साथियों, जब हमारे हाँ कोरोना के सिरफ पान सो पचास केस थे तभी भारत ने 21 दिन के संपोन लॉकडाउन का एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया था भारत ने समस्या बढ़ने का इंतजार नहीं किया बलकि जैसे ही समस्या दिखी उसे तेजी से फैसले लेकर उसी समय रोकने का भरसक प्रयास किया साथियों वैसे एक ऐसा संकट है जिसमें किसी भी देश के साथ तुलना करना उचित नहीं है लेकिन फिर भी कुछ सच्चाईयों को हम नकार नहीं सकते हैं ये भी एक सच्चाईय है कि अगर दुनिया के बड़े बड़े सामर्थवान देशों में कोरोना से जुड़े आंकड़े देखें तो उनकी तुलना में आज बारत बहुत संबली हुई स्थिती में है महिना डेड़ महिना पहले कई देश कोरोना संकरमन के मामले में एक प्रकार से भारत के बराबर खड़े थे आज उन देशों में भारत की तुलना में कोरोना के केसिस पचीश से तीस गुना जादा बढ़ गए है उन देशों में हजारों लोगों की दुखद मृत्य हो चुकी है भारत ने होलिस्टिक एप्रोच न अपनाई होती इंटीग्रेटेड एप्रोच न अपनाई होती समय पर तेज फैसले न लिये होते तो आज भारत के स्थिती क्या होती इसकी कलपना करते ही रुमें खड़े हो जाते हैं लेकिन बीते दिनों के अनुभवों से ये साफ है कि हमने जो रास्ता चुना है आज की स्थिती में वही हमारे लिए सही है सोशल डिस्टंसिंग और लॉक्डाउन का बहुत बड़ा लाब देश को मिला है अगर सिर्फ आर्थिक द्रस्टी से देखें तो ये महंगा जरूर लगता है बहुत बड़ी किमत चुकानी पड़ी है लेकिन भारत वासियों की जिन्दगी के आगे इसकी कोई तुन्ना नहीं हो सकती सीमीत संसाधनों के बीच भारत जिस मार्ग पर चला है उस मार्ग के चर्चा आज दुनिया भर में होना बहुत स्वाभाविक है देश की राज सरकारों ने भी स्थानिय स्वराज संस्ताओं के इकाईयों ने भी इसमें बहुत जिम्मेदारी के साथ काम किया है 2400 घंटे हर किसी ने अपना जीमा संभानने के लिए प्रयास गिया है और हालत को संभाला भी है लेकिन साथियों इन सब प्रयासों के बीच कोरोना जीस तरफ फैल रहा है उसने विश्व भर्में हेल्थ एक्सपर्स को और सरकारों को और जादा सतर कर दिया है भारत में भी करोना के खिलाप लड़ाई अब आगे कैसे बढ़े हम विजई कैसे हो हमारे हां नुकसान कम से कम कैसे हो लोगों की दिक्कते कम कैसे करें इन बातों को लेकर राज्जों के साथ निरंतर चर्चाएं की है और इन सभी चर्चाओं मैंसे एक बात उभर करके आती है हर किसे का यही सुझावाता है नागरीकों की तरफ से भी यही सुझावाता है कि लोगडाउन को बढ़ाया जाए कई राज्जेतों पहले से ही लोगडाउन को बढ़ाने का फैसला कर चुके है साथियों सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए यह तै किया गया है कि भारत में लोगडाउन को अब तीन मैं तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मैं तक हम सभी को हर देश्वासी को लोगडाउन में ही रहना हुगा इस दोरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देश्वासियों से ये प्रार्थना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी किमत पर नए एक शेत्रों में फैलने नहीं देना है स्थानिय स्थर पर अब एक भी मरीज बढ़ता है तो ये हमारे लिए चिंता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखद मुत्य होती है तो हमारी चिंता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होर्ट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा सतकता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के होर्ट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होगे नए होर्ट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता में कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और जादा बढ़ाई जाएगी बीस एप्रिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी के से पर्खा जाएगा बहां लोकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस ख्षेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो ख्षेत्र इस अगनी परिशा में सफल होंगे जो अपने अहां होट स्पोर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहां पर 20 अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुटचाट दी जा सकती है लेकिन याद रखिए ये अनुमती सवशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लोकडाउन के नियम अगर टूरते हैं और करोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी अर इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी हैं और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है मेरे देश्वासियों कल इस बारे में सरकार की तरफ से एक विस्तरुत गाइडलाइन जारी की जाएगी साथ्यों बीस अपरिल से चीनित खेत्रों में इस सिमीत छूट का प्रावधान हमारे गरीब भाई बेहनों की आजिविका को धान में रखते हुए किया गया है जो रोज कमाते हैं रोज की कमाई से अपनी जरुरते पूरी करते हैं वही मेरा एक ब्रहत परिवार है मेरी सर्वोच्च प्राथिकताओं में एक इनके जीवन में आई मुश्किल को कम करना है प्रदान मंत्री गरीब पल्यान योजना के माध्यम से सरकार ने उनकी मदद करने का हर संभव प्रयास किया है अम नई गैडलाइन्स बनाते समय भी उनके हितों का पूरा ध्यान रखा गया है इस समय रभी फसल की कटाई का काम भी जारी है केंद्र सरकार और राज सरकारे मिलकर प्रयास कर रही है कि किसानों को कम से कम दिक्कत हो साथियों देश में दवा से लेकर के राशन तक परियाप्त भंडार है सप्लाई चेन की बाधाएं लगातार दूर की जा रही है हेल्थ इंफ्रास्टेक्टर के मोर्चे पर भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं सिर्फ एक लेप थी वही अब दो सो बिस से जादा लेप्स टेस्टिंग का काम कर रही है विस्क्वा का अनुभव ये कहता है कि कोरोना के दस हजार मरीज होने पर पंद्रासो सोलासो बेट्स की जरुवत होती है भारत में आज हम एक लाग से अधिक बेट्स की विवस्ता कर चुके हैं इतना ही नहीं छेसो से भी अधिक ऐसे अस्पताल है जो सिर्फ कोवीड के इलाज के लिए काम कर रहे हैं इन सुविधाओं को और तेजी से बढ़ाया जा रहा है साथियों आज भारत के पास बले सिमित संसादन हो लेकिन मेरा भारत के युवा वैग्यानिकों से विशेश आगर है कि विश्व कल्याण के लिए मानव कल्याण के लिए मेरे नवजवान साथियों आप आगे आए कोरोना की वैक्सिन बनाने का मेरे देश के नवजवान मेरे देश के वैज्ञानिक बेड़ा उठाएं साथियों हम धैर ये बना कर रखेंगे नियमों का पालन करेंगे तो कोरोना जैसी महामारी को भी परास्त करके ही रहेंगे इसी विश्वास के साथ मेरी बात समाप्त करने से पहले मैं आपका साथ बांग रहा हूँ साथ बातों मैं आपका साथ पहली बात अपने घर के बुजुर्गों का विशेश ध्यान रखे विशेश कर ऐसे व्यक्ति जिने पुरानी बिमारी हो उनकी हमें एक्स्ट्रा केर करनी है उन्हें कोरणा से बहुत बचा कर रखना है दूसरी बात लॉकडाउन और सोशल डिस्टंसिंग की लक्ष्ण देखा का पूरी तरह पालन करें घर में बने फेस कवर या मास्क का और वो भी घर में बने हुए उनका अनिवारिय रुप से उप्योग करें तीसरी बात अपनी इम्मिनिटी बढ़ाने के लिए आयुष मंत्राले द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं उसका घरम पालन करें गर्म पानी हैं काड़ा है इनका निरंतर सेवन करें चौथी बात कोरोना संक्रमन का फैलाव रोकने में मदद करने के लिए आरग्य सेतू मोबाइल एप आरोग्य सेतू मोबाइल एप जरूर डाउनलोड करें दुसरों को भी इस एप को डाउनलोड करने के लिए प्रेरित करें पान्चवी बात जितना हो सके उतने गरीब परिवार की देखरे करें उनके भोजन की आवशकता पूरी करें चटी बात आप अपने व्यवसाय अपने उद्योग में अपने साथ काम करें लोगों के प्रती संबेदना रखे किसी को नोकरी से न निकाले साथवी बात देश के कोरोना युद्धाओं हमारे डॉक्टर नर्सिस सभाई कर्मी पुलीस कर्मी ऐसे सभी लोगों का हम सम्मान करें आदर पुर्वक उनका गवरव करें साथियों इन साथ बातों में आपका साथ ये सब्तपदी विजय प्राप्त करने का मार्ग है विजय होने का हमारे लिए निश्ठा पुर्वक करने वाला ये काम है पूरी निश्ठा के साथ तीन मई तक लोगडाउन के नियमों का पालन करें जहां है वहां रहें सुरक्षित रहें वयम राष्ट्रे जागरयाम हम सभी राष्ट्र को जीवन तो जागरुत बनाये रखेंगे इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ आपको आपके परिवार को उत्तम स्वास की मंगल कामनाय करता हूँ बहुत बहुत धनेवार तो ये स्पीच रहें संबोधन और देश के प्रदान मंत्री का संबोधन देश के नाप देश में तीन माई तक लॉकटाउन की अवदी को बढ़ा दिया गया है और आपको ये बता दें कि इससे पहले जो 21 दिनों का लॉकटाउन था वो आज उसका आकरे दिन था लेकिन अब इस अवदी को बढ़ा दिया गया है तीन माई तक अब इसको एक्स्टेंड किया गया है यानि कि आगे बढ़ा दिया गया है स्थानिये एक भी मरीज अगर बढ़ता है तो ये बेहत चिंता कविशे है कोरोना से एक भी मौत होती है तो ये इस पर हमारी चिंता बढ़नी चाहिए 20 अपरेल तक हर राज्जे हर कजबे की निगरानी की जाएगी और उसके आधार पर आके जिन अलाकों के अंदर मामले सामने नहीं आ रही है जो राज्जे बहुत बैतर तरीके से काम कर रहे है या जिन जिलों में जिन अलाकों में काम अच्छे से हो रहा है जहां पर मरीजों की संक्याप सामने नहीं आ रही है और ग्रीन जोन यानि कि जिसको पहले ही कहा जा रहता ग्रीन जोन में है अगर वो ऐसा देखने को लता है तो वहाँ पर कुछ आप छूट दी जा सकती है सारे सुजावों को ध्यान में रखते हुए ये तै किया गया है कि भारत में लॉकडाउन को अब तीन मई तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मई तक हम सभी को हर देश्वासी को लॉकडाउन में ही रहना हुगा इस दोरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देश्वासियों से ये प्रार्तना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी कीमत पर नएक शेत्रों में फैलने नहीं देना है प्रधान मंतरी का देश के नाम ये संबोधन और आपको एक बार फिर से बता दे कि लॉकडाउन की अवदी को बढ़ाया जा चुका है तीन महीं तक अब ये लॉकडाउन आगे इसी रूप में रहेगा और प्रधान मंतरी ने साथ ही ये भी कहा है कि आप सभी जनता का सहयोग इस तोरान मिला 21 दिनों के इस लॉकडाउन में देश पर का सहयोग समर्थन और साथी साथ जिन नियमों का पालन करने के लिए कहा गया था उन नियमों का पालन लोगों की तरफ से किया गया है और इसलिए आज दुनिया के अंदर जो माहमारी फैली है जो उसका प्रकोब जिस रूप में देखने को मिल रहा है वो आज उसका जो स्वरूप है वो भारत के अंदर बहुत हद तक रुका हुआ नजर आता है कम नजर आता है और यहां रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए झाल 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 झाल